गुट मॉर्निंग ये सर कश्टम शुरू करें क्या ओके तो सबसे पहली बात आगी रे कश्टम क्या होता है आगी रे कश्टम चार्ज क्यों हुआ बेसिक फंडामेंटल क्या कश्टम का सबसे पहले हम वह बात करेंगे दिल थाम के सुनना इस सेशन इस वेरी इंपॉर्टन सेशन मेटा इसमें लगभग लगभग पूरा कश्टम आपको समझ में आ जाएगा बच्चा क्लियर और यह जो लगभग लगभग पूरा कश्टम का कि अगर आपके फिट हो गया तो आगे कश्टम के चप्टर में टाहिम भहत कम लगए यह बटापको अपको क्लियर द्यादेना बच्छो सर कस्टमस का सर कस्टम्स एक1962 कि कि कस्टमस एक 1962 कि पर इसका चार्जिंग सेक्षन सेक्षन नमर्ट 12 है बेटा वह बोलता है क्या कस customs duties shall be levied on import of goods into India and export of goods from India as per the rates given in custom tariff act क्या बला सर मतलब पहली बात तो import of goods and export of goods पर custom लगता है बेटा बेटा services की बात नहीं करिए services के import export पर लगता होगा क्या IJST वो मेरे को नहीं आता बेटा भी हम दो बात करेगे इसकी customs की क्योंकि services के import export पर कोई custom clearance नहीं कराना पड़ता बेटा इसलिए वहां केवल IJST लगता है बेटा clear customs duty is levied on import of goods and export of goods from India into India बेटा हाई ना भाई clear as for the rates given in custom tariff act अब सुनना दियान से बच्चों देखना दियान से स्क्रीन पे सर customs act 1962 सर एक और act दे रिखा है customs tariff act 1975 जिसमे rate of tax दे रिखी बटा के दे रिखी बचा rate of tax in fact custom tariff act में दो schedule दे रिखे दो schedule schedule 1 और schedule 2 very good बटा schedule 1 में दे रिखा क्या import of goods पे custom कितना लगेगा and schedule 2 में दे रिखा क्या export of goods पे custom कितना लगेगा सर तो custom duty is levied on import of goods and export of goods import of goods पे किस rate of tax लगेगा वो दे रिखा का schedule 1 of the custom tariff act and export of goods पे custom कितना लगेगा वो दे रिखा schedule 2 of the custom tariff act अच्छा अब यार मुझे बताओ कि government ने import of goods पे custom लगाया out of India's goods इंडिया मा रहा है सब ठीके सर समझ माता है पेटा पर यार do you think कि government should charge the customs duty on export of goods also पेटा should government promote the export or not to promote the exports government को क्या extra tax लगा देना चाहिए tax नहीं लगाना चाहिए इसलिए export of goods पे customs लेवित होता है पर सर केवल कुछ ही goods दे रिखी कहा पेटा should number two में बेटा only few goods are given there right बेटा बाकि export of goods पे custom नहीं लगता अच्छा अब आप सोचिए कि वो कुछ goods जो लिखी होगी कहाँ schedule two में बेटा अच्छा कौन सी good schedule one में कौन सी schedule two में कुछ भी पढ़ने की जरुत नहीं बेटा आपको सब्सक्राइब तो डी मोटिवर दे एक्सपोर्ट ऑफ दोस पर्टिक्रील गूट्स बेटा मनलब गौवर्मन चाहती कि उन गूट्स का एक्सपोर्ट कम हो बेटा हो सकता है इंडिया में अल्रेटी उन गूट्स की shortage है बेटा और आप उनको एक्सपोर्ट किया रहे हो सब हो सकता है इसलिए गौवर्मन ने क्या कर दिया उस पर एक्सपोर्ट कने पर एक्सपोर्ट डी लगा दिया आप बात समझने बच्चों मेरी आप अरे clear ठीक सर तो सर आप मुझे बताओ मेजरली बात करें अगर हम मेजरली बात करें तो कस्टम्स का revenue मेजर कहां से आएगा अवाज नियारी दिखो यार इंपोर्ट अफ गुड्स से मेजर revenue आएगा एक्सपोर्ट अफ गुड्स से revenue आता है पर कुछ गुड्स पर आता है थोड़ा साता बेटा तो यू टेल मी कस्टम्स के measures of provisions होंगे वो भी किसको reward करेंगे बेटा इंपोर्ट नोट आउट एक्सपोर्ट के लिए प्रोविजन देरेके वो भी हम पढ़ेंगे बच्छो पर सर कस्टम्स का main revenue कहा सारा है इंपोर्ट अफ गूर्ट मैनली कंट्रॉल किसको करना है इंपोर्ट को मैनली सर गवन किसको करना है इंपोर्ट को क्लिए नोट मेरा अगला question क्या पिट आपसे आखिरे customs charge क्यों हुआ आप question समझा पिटा सर याद है जब मैने GST श्रू किया था आपको बता था क्या 10 का credit क्यों मिला शायद वो हर जगा को काम आया होगा सर तो सर customs की बात अगर जीवन में आ जाए तो यह याद रखना क्या custom charge क्यों हुआ आरा है fundamental आपके सामने कि आखिर custom charge क्यों हुआ दिल थाम के देखना मिटा अच्छा अगिन यह fundamental है बिट्चा मैं जो figures आपे लूगा जो example लूगा वो उस figures को लेकि बेटमत बिचाना मिटा कि नहीं आपने तो सही बोला था अरे भाई concept समझे कोशिश करना मिटा clear समझे अच्छा सर मानलो अच्छा आप और में मिलके मस्तो की बात करेंगे बिटा क्लियर क्योंकि बोला ना सर जब आप और में मिल जाएंगे तो हम जीत जाएंगे हाँ ना सर क्लियर तो देखते है सर तयारी जीत की गुड़ सर मानलो गुड़ बिटा मानलो आपने कोई goods इंडिया में बनाया यह है DG मतलब domestic goods यह है क्या IG मतलब imported goods चलिए मानलो good भटा आपने कोई goods इंडिया में बनाया है clear on and average उस goods का value और आया इंडिया के इंदर कितना बेटा थाउजेंड बेटा क्लेर मानलो ये मार्कर आपने इंडिया मनाया और ओन एवरिज़स की सेलिंग प्रैस कितनी बेटा थाउजेंड सोचो बेटा यही गोड्स अगर अमेरिका बनाता है यही गोड्स को एक एक डेवलोब्ड कंट्री बनाता है जहां एकनोमीज और स्केल पर प्रोडक्शन होता है फिक्स्ड कोस्ट अल्रेडी एलोकेट हो रखी है वेस्टेस बहुत कम है टेकनोलोजीज एडवांस डे टेकनिकल सपोर्ट अच्छा है इंफ्रास्टेक्शन बेनिफिट्स बहुत अच्छे है बेटा डेफिनिटली कर इसी कंट्री वो गोड्स बनाएगी सेम गोड्स आप मुझे बता हो यही गोड्स अगर अमेरिका मना सर इसका वेलू क्या उतने ही आएगा बेटा कम आएगा बेटा मानलो इसका वेलू कितना रहा बेटा सर 800 मानले थैं सर क्लियर कितना रहा बच्छो 800 जो गोड्स इंडिया मन्रा उसकी वेलू कितने ही बेटा 1000 वोई गोड्स अगर आप युएससे से इंपोर्ट करोगे तो कितने में आएगा बेटा 800 आप कौन सा पर्चिस करोगे बेटा सर सेम गोड्स जो इंडिया मन्रा कितने में 1000 में वोई आउट व इंडिया मेरा कितने में 200 में आप मुझे बताओ आप कौन सा पर्चिस करोगे 800 वाला सर कितना ही करलो स्वदेशी बगाओ विदेशी अपनाओ सर, सदेशी अपनाओ, विदेशी भगाओ सर, कितना ही आंदोलन करलो सर पर at the end, जो सस्ता पड़ेगा हम गूड्स वोई लेंगे बेटा हाई न सर, सोचिए हिंदुस्तान का हर आदमी अरजुन भाई, हिंदुस्तान का हर आदमी अगर यह इंपोर्ट गूड्स लेन लग गया बेटा clear, सर, डॉमेस्टिक मारकेट मारकेट का क्या होगा बेटा, लोस लोस फेक्तरि उला कब तक बेयर करे गया बेटा अल्टिमनल्टी फेक्तरि बन सर, देश की लगबगला वो सारी फैक्टिश बन तो, Ultimately क्या होगा बटा, Unemployment? Ultimately poverty बटा, अब लोग पास, सर पेशा नहीं है, हाँ ना बटा, Ultimately Education नहीं हो पाएगी बटा, Clear, सर ना पेशा ना होगा बच्चो आप मुझे बताओ आदमी करेगा तो क्या रहेगा गया बटा अपने लिए नहीं अपने बच्चो के लिए कुछ तो करेगा क्या करेगा गजवागता चौरी करेगा अप क्लिर? क्राइम करेगा सर? कहाँ चोरी करने कहा जाएगा? पास की गवंचे करने नियुका? पूरे देश क्यला देशी विटा? जहाँ चोरी करने गया वहाँ आदमी परसर रोड़ा था vida यह थे ना? आप मुझे बताहओ अब आदमी चोरी भी करेगा तो कहा करेगा पीटा आउट फिंडे जाएगा पीटा मतलब आप ultimately international चोर बन जाओगे ultimately ध्रीदरे आपका terrorism बढ़ जाएगा एड़ आप ultimately क्या बन जाएगे terrorist हाई ना भाई clear, sir आप सोचिए sir आपने अगर Domestic Goods को नहीं बचाया तो ultimately हमारा देश के लोग क्या बन जाएंगे बटा Terrorist इतने बोले बोले इतने प्यारे इतने संदर लोग क्या बन जाएंगे बटा Terrorist Sir, सोचे आप ध्यान से सोचे आप ध्यान से Sir, ऐसे case में अगर आपने Imported Goods इंपोर्ट किया तो देश का कितना बड़ा नुकसान होने वाला बेटा बहुँच ज़दा बेटा Clear, मतलब इस सोमे जैसे लड़के भी पीटा Terrorist बन जेगी बेचा Clear, Sir, मतलब यहाँ पे कोई GST क्लास नहीं चलेगी बेटा Clear, Sir, यहाँ पे Mongol Terrorism Class डाकू मंगल सिंह आरा पढ़ाने के लिए Bum कैसे फोन ना है Sir, Sir, कोई दूसर डाकू आरा है Sir, मिसाइल कैसे सोननी है अरे हाँ ना भाई और इसके बीचना पढ़ेंगे 10 का क्रेडिट 10 का क्रेडिट क्यों मिला नहीं 10 का मडर क्यों किया Sir, सुनना अरा हा न भाई इसलिए Sir, इसलिए हम लोगों ने क्या क्या बैटा Sir, ऐसा सिचुशन देश का होई नहीं बैटा इसलिए हम लोगों ने क्या क्या बैटा Sir, बोल दे क्या नहीं चलेगा हमने पूरे देश में केडल मार्च कर ली बैटा Simon Go back सर हमने सर श्ट्राइक कर दी और बूल दे क्या अन्ना हम तुम्हारे साथ है तुम भूके रो हम अस्तरे हम तुम्हारे साथ है केंडल मार्स पे बेड़े हो साब अब गॉर्मेंट से बात करी बेटा सुनना सर जब मैं जाओंगो नमटा तब याद आएगी वड़े देन अगना मेरे को भी आएगी सर सर एक मिट अब सरकार पोईंट यह है हम समने क्या क्या इश्ट्राइक कर दिया और हमने सरकार को बोला क्या नहीं चलेगा नहीं चलेगा अब अल्टिमेटली गौर्मेंट बला क्या नहीं चलेगा हमने इंपूर्ट बंद करो बात करो समझो ध्यान से क्या भूला सर? sistema इंपोर्ट बं जूपी अगर सोचो हमने कर इंपोर्ट बं कर दिया क्लेयर ? तो क्या हमारे एक्सपोर्ट ता हो पाएगा कुछ ना इंपोर्ट व। ना एक्सपोर्ट व। पाएगा सारे इंटरनेशाल ट्रांजेक्शिन बंद हमारी एक्णोमी ओपन एक्णोमी वो क्या हो जाएगी अपसे क्लोज एक्णोमी हो जाएगी no globalization बेटा हाई न भाई सर development एक level तो गोगा उसके पाद रुख जाएगा बच्चो हमारी एक्णोमी ग्लोबल एक्णोमी नहीं बन पाएगी हम world leader नहीं बन पाएगे बच्चा अब क्लेर तो गोवर्मेंट बोला क्या नहीं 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 बात करी वेटा आप बात करिये सर्व कि import बंतों नहीं कर सकते साब क्लेर अब क्या करें बात करें discussion चलता तो हमने बोला एक काम करो हमारी goods की क्या करें तो लोगों ने बोला क्या एक काम करो हमको 200-200 रुपे की subsidy देऊ साब गौर्मनला subsidy अभी तो हम तुमसे लेने वाले सर सब्सेडी तो बहुत धूर की बाते ना हो पाएगा हाँ ना भाई हर मेनुफेक्टर को 200 रुपे की subsidy देए तो कहा जाएंगे बाता क्लियर तो एक काम करो सर इंपोर्ट बंद कर दो अब इंपोर्ट बंद करनी सकते हैं डॉमेस्टिक मार्केटिवी की goods को subsidy देनी सकते हैं तो करें तो क्या करें बाता इसलिए government came out with the solution of customs duty अरे government क्या लेकिए बटा custom duty और imported goods भी क्या लग जाए बचा custom duty आप मुझे बताओ कित्ता custom लगना चाहिए क्या 300 सोचिए अगर 300 custom लग गया सोचो एक बार अगर 300 custom लग गया तो import goods कते हैं क्यों गया बटा 1100 domestic goods 1000 यह बात अगर अमेरिका को पता बढ़ गई कि मोधी जी बना गए हाँ है ना equalize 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 करते करते सर मोधी जी बना गए बेटा क्या clear बेवकूफ clear पागल मुर्ख और आपकी language में ठीके सर अब मेरा पर अब सर शुना बाति द्यान से तो ऐसे केस में आप मुझे बताओं सर अमेरिका नाराज हो जाएगा बच्छा आप उसको यह लग गया क्या अच्छा अमेरिका चोड़ो सारे देश को यह वर्ल्ड को पता पढ़ जाएगा बटा कि हिंदुस्तान ने हमारी goods पे हेवी कस्टम लगा दिया सो देट हमारी goods वहां सेल नहीं हो पाए बेटा क्योंकि उनकी सेल एक दम ड्रोप हो जाएगी बच्छा तो 300 कस्टम चार्ज हो नहीं सकता है बटा तो कितना लगाएंगे बटा मानलो 100 लगाया बटा तो सर अल्टिमेटली आप क्या बंजोगे बटा टेररिस्ट क्लियर समझे मेरी बात क्योंकि क्योंकि डॉमेस्टिक गूड्स बिल्कूल बरबाद हो जाएगी बच्छा हाए न तो आप मुझे बताओ क्स्टम चार्ज क्यों हुआ आप बात समसर मेरी बटा क्स्टम चार्ज क्यों हुआ तो एक्कुलाइज दा इंपोर्ड गोड्स बिल्थाम के सुनना मजा आपको पता है यही थोड़ देर पहले हम क्या सुचते है क्स्टम चार्ज क्यों हुआ इंपोर्ड को महिंगा करने के लिए इंपोर्ड को डी मोटिवेट करने के लिए इंपोर्ड को कम करने के लिए एक आम जंता यही सुचती बिटा अगर यह विजन होता तो हमारा एक्स सब्सक्राइब और सामना जाना चाहिए क्यों हुआ है तो इकुलाइज दा अच्छा डॉमेश्टी गूट्स नहीं रहे तो लाइफ में अगर कभी भी किसने ऐसे किया है मतला उसे पूछा है क्या कस्टम चार्ज क्यों हुआ बेटा बेक अब अब बेटा क्लियर आप क्या क्या क्यों हुआ विटा टुए इकुलाइज था इंपर्ट गूट्स विद्ध डॉमस्टिक गूट्स क्यों चार्ज हुआ बटा हाँ ना भाई अरे यस से नो क्लियर तो सर जैसे ही गौर्वर्मन ने 200 लुपी कस्टम लगाया सर हमारी गूट्स थाउजन की उनके भी गूट्स कितने की थाउजन की वही केंडल मार्च खतम और बोला क्या आद देखे जरा किसमें कितना है दम सेर और लग्या क्या अब सर ओके सर तो डॉमस्टी गूट्स कितने का बटा थाउजन का बच्छा हाँ ना भाई अच्छा अब सर थोड़ा सा फिकर चेंज करो बटा में ध्यांते ना सर कस्टम डूडी पर सोशल वेलफेर सर्चार्ज भी लगता है बटा क्या लगता बच् इसलिए फिकर सेंज करा बटा में या लिख रहों क्या 182 पीटा सर सोशल वेलफेर सर्चार्ज एड़ेट ओफ 10% ओफ कस्टम डूडी पीटा कितना होता बटा 18 मानलो बटा सो अपने फिगर बराबर हो जा अच्छा सुनो मैं जो या फिगर लिख लिख रहों ये किवल हमने फंट कर लेंकिया हमने रोड बनाई हमने सर्फ रेलवे बनाई हमने एरपोड बनाए और बाहर के लोग आखे मज़े लेकर चले जाए बिटा तो उनसे भी तो कुछ शेर ओर रेवर्न लेना चाहें यार्ट बाट पर कितना ले? लूट लो इसा मारो इनको इसा कितना बीटा उसके मेक्टरीजम पढ़ रहे बच्छो क्लियर सेक्टीं दिन देना बिटा में कॉंसेट प्टा रहा हूं यह क्यों रगा क्यों लगा अब आप मुझे बताओ तो से कॉस्टर में करना थिया क्या करना है यह सब पोलिस को धेनम रखते वे गौर्मन क्या करता है कॉस्टम को बेटा अरे क्लेयर चलिए सर तो सारे लोग खुश केंडल मार्च वही खतम और सर लोगों ने बोला क्या आदेखे जरा किसमें कितना है दम जैसी लोगों ने गुट्स बना चालू किया फेक्ट्री चालू ही इंदुस्तान में जैसे गुट्स बेचा क्या लग गया बेटा ज अब मुझे पताओ डॉमेस्ट्री गुट्स कितने का हो गया बेटा वन वन एट जिरो और सर इंपोर्टर कितने का बेटा अब आप कौन सा खरीद होगे बेटा अब तो कोई केंडल मार्च नहीं बेटा इस बाद तो मशाल लेके बोश गया नहीं चलेगा नहीं चलेगा अन्ना हम तुमारे साथ है तुम भुके रो हम अस्तर है हम तुमारे साथ है इसलिए अगर कोई गुड्स अपने आउट विन्ने से इंडिया में इंपोर्ट करी तो आलोंग विद अगुड़ करी तो आई जिश्टी भी लेविव होगा हाँ है ना भाई कितना होगे पैटा 180 अब कुर सा गुड्स पर्चेस करोगे पैटा आ देखे जरा किसमें कितना है दम clear custom charge की हुआ to equalize हाँ है ना भाई clear पर sir देश कुन सा बैटा India यह आपने मानलो car बनाई दी बैटा क्या बनाई दी बैटा अपने car यह मानलो आपने तम्भव को बनाते cigarette बनाई दी बैटा अपने उस पर क्या लगता है बैटा अच्छा तब मभूप क्या लगता है चूना बेटा वें अभे चूना महराज सर इधर ध्यान दो मालो सर साथ में क्या लग जाएगा GST compensation सेथ मालो कुछ गूर से बेटा जिन भी क्या लगता है GST compensation सेथ सेथ सपोस रेट कितना है बेटा 10% किता हो जाता बच्चा वेल्यू पे वेल्यू कितना है 1000 1000 गा 10 मर्श कितना होता है 100 Sir GST compensation says it's not surcharge it is a separate tax which is levied from तंबाओ कुखाने वाले से हाई न भाई सिक्रेट वालो से बेच्चा मोटर वाइकल खरीदने वालो से बेच्च हाई न भाई it's a separate tax और वह सारे प्रोविजिन जो GST की वह इन पर भी अपला होते हैं तो GST किस पर लगते हैं वैल्यू पर तो CSP किस पर लगेगा वैल्यू पर जान भूज कि मैंने 1180 नहीं लिखा था ठीक है क्योंकि CSP लगाना हो था मैं लेको बिटा अब गूर्ट कितने का होगे आपका अब कौन सा पर्शेश करोगे बिटा इंपोर्टेड अब तो आप तलवार लेके पोज़ गये बिटा कि अब तो और एक आख पर पट्टी लगागे बिटा कि फाइनल अब तो क्या बना बिटा टेर्रेस्ट हाए ना भाई सर और हाए ना भाई इसलिए सर स्नेहा ने विजुला इसके लिए बिटा सर यह तो बिटा वो ओली पट्टी लगाए बिटा यहापे क्लियर सर अबे सर ओके विटा सर इसनेहा पट्टी लगाए चल रही बाकी लोग पूरा पट्टी लगाए आगे इससे चल रहे है ना सर ध्यान दो तो सर ऐसे केस में गौवर्ण ने गया कि बिटा जीएश्टी कंपनसें सेस्ट अगर लगता है किसी गूड्स पर इंडिया में और वो गूड्स अगर आपने आउट ओफ इंडिया से इंपोर्ट इससे कार इंपोर्ट के बिटा अपने है क्लियर तो ऐसे केस में उस पर भी क्या लगा दिया बिटा एडिश्टनल कस्टमिटी अंडर सेक्शन नंबर 3 सब्सक्शन 9 ऑफ दी कस्टम टैरिफ 8 विच इ बया जीश्ट लगता है उसी वैल्य पे सेज़ भी लगता है बिटा जीश्ट लगता है बहा जीश्ट लगता है बच्छों आंना बाई कितना हो गया वन्न टू एड़ ज्यो अब कोन सा पर्चिस करोगे आ देखे ज़़ा किसमें कितना है रहे दम इस दंड और ये स्टम च है क्लियर समझे मेरी बात चुछा स्क्राइज क्या क्यों क्यों बड़ा पूरा बोलौ अच्छा मैंने को ऐसे किया है तो डिके सम्झे मेरी बात क्योश स्क्राइज क्यों हुआ to equalize, ठीक है, ठीक, एक मिर्ट, मुझे बताओ, इस पटिक्लिकर केस में, total customer कितना लग गया है, बैटा, total customer कितना लग गया है, पच्छा, अरे, इतना क्या दिमाग लगा रहे हो, यार, यह 1, 2, 8, 0 है, इसमें से add and release कर दो, बागी सब क्या है, customer भी तो है, बैटा, clear, बली यहाँ पर IGST हो, या सेस हो, है तो additional customer denominator, clear, अच्छा, इधर, इधर, पर, जैसे ही, इंडिया में GST लगा था, बैटा, आपने वो goods purchase किया, अपने business के लिए बच्छो, आपको क्या मिल गया, बैटा, ITC, किसका, GST का मिल गया, ITC कितने का, बैटा, 180 का, बैटा, सर, जी, और मालो, आप, तंबाको क्रेट देता किसके लिए बच्छा, cigarette बनाने के लिए, बैटा, clear, उसके लिए अगर purchase गया ना, बैटा, तो credit नहीं मिलता है, वहाँ पे तो, सर, आप end के जिबर होगा, बैच्छा, ठीके, GST, कितना, बैटा, 100, इसका, आपको ITC मिल जाएगा, GST, CES के लिए पे लिए पे लिए पे लिए पे लिए पे लिए पे लिए बैच्छा, ठीके, तो आप मुझे बताओ, आपकी कोश्ट कितनी होगी, बैटा, अरे भाई, 1280 में से, 180 का, GST का क्रेड, 100 का, GST, CES का क्रेड, तो कोश्ट कितनी होगी, बैटा, और import goods कितनी होगी, बैटा, मतलब अगर अमेरिका कोई बात पता पढ़ गई, कि equalize, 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 करते, करते, मोधी जी लगा गए, बैटा, और खुद के देश, खुद के टेक्स क तो, क्रेड दे दिया, और हमारे बेंट बजा दिया, बैटा, इन्होंने, तो गलत हो जाएगा नहीं आ रही है, clear, इसलिए, जो custom pay कि आपने कितना, 480, इस कभी क्या मिल जाएगा, बैटा, अगर 480 का क्रेड दे दिया, तो तो finally हम क्या बनने वाल है, बैटा, terrorist, कि कोश्ट इतना हो जाएगा, बैटा, 800, sir, इसलिए, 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 sir, सुनना, सुनना, अरियन भाई, इसलिए, sir, इसलिए, गोर्मन बोल दिया, ध्यान से, लेंग्वेज सुनना, बैटा, प्लीज सर, देखो, मैं श्रुवात से, लेंग्वेज, अगर पर्फेक्शन से सर, clear, इसलिए, क्या वोला, sir, customs का कभी भी credit नहीं मिलता है, क्या वोला, sir, except 37 and 39, except 37, क्या है, बिटा, IJST, 39 क्या है, says, वो भी कब, अगर इंडिया में GST क्रेट मिलता होगा, तो 37 मिलेगा, इंडिया में सेस का क्रेट मिलेगा, तो 39 का मिलेगा, दोनों का मिलता है, तो, दोनों का मिलेगा दोनों में से एक का मिलता है दो एक का मिलेगा किसी का मिलेगा नहीं मिलता दो किसी का मिलेगा अच्छा वेसे भी यहाँ पर 37-39 को डायेट लिंक कर दिया किसे है GST से बिटा 37 को बोलते ही क्या है I GST तो जीस्टी मिलता हो तो इसका यू मिल जागा क्रिट बटा clear? सेस बोल दिया बटा 3.9 को बटा सेस का मिलता हो तो ये भी सेस है तो है बच्छो हाँ है ना भाई? और मेरे इस एक्जामपल में सेस दोनों का मैंने क्रिट लिया इसलिए आप भी आइटी से लेंगे किसका बटा? 3.7 में जो जीस्टी पेक है वो और सेस पेक है आपने किसमें? 3.9 में बटा हाँ है ना भाई? clear? तो यह पर 180 का क्रिट यह पर 100 का क्रिट तो ultimately आपकी कोश्ट कितनी होगे बच्छा? 1.280 में से 280 का 80 मिल गया तो कोश्ट कितनी होगे बटा आपकी? 1.280 क्लियर? अब कौन सा गुट्स पर्शेस करोगे आप बटा? अब कौन सा गुट्स पर्शेस करोगे? आप देखे ज़रा किसमें कितना है? 2. तो आप मुझे बताओ क्स्टम चार्ज क्यों हुआ? क्लियर दन चलिए सरकार आगे बरता है भाहम सर यहां तक समझ में आएगे आपको? अरे मजा आएगे ने आए भाई? yes, good बटिया, भोत अच्छा बटा, इधर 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 हुषरी? मानलू? good बटा, सुनन सुनन बटा, लवेश, सुनन बटा, सर in case of GST क्या हुला सर in case of GST इधने ज़र सर यह आपने पड़ा क्या custom charge की हुआ अब एक काम करते है थोड़ा सा custom समझते कि आखिर कोई goods अगर आपको import करना है बेटा तो कैसे import हो का बेटा इंपूर्ट का system तो देखे बेट एक बर custom पड़नेंगे यार पड़नें के आखिर कोई टैमने लगता बेटा पर एक बर system समझते ले आखिर custom होता क्या बच्छो यार clear कोई goods import करने देखे बेटा पन केसे import होता समझते system को बच्छो जानसे क्या बेटा क्या बेटा system system कुछ भी बटा मतलब sir import of goods import of goods for home consumption अच्छा home consumption मतलब घर पे लाए खाने के लिए ना बेटा machine import करी क्यों खालो हो गए ना बेटा अरे home consumption मतलब domestic market में लाने के लिए बेटा clear domestic market मतलब फेक्टर में काम लो या घर पे काम लो बेटा ठीके इधर import of goods for home consumption बच्छो इधर इधर अब आपको कोई goods out of इंडेस इंडेम इंपोर करनी बेटा कासे बेटा कासे बेटा मनलू बेष्ब कंल क्प्वआ कंव क्व जब आपको वह lived लो अच्छाइब कर दो अच्छाइब कर दो इसको प्लीज आप बुक में मार्किंग मत करना नहीं तो बुक गिली हो जाएगी बटा अच्छाइब कर दो अच्छाइब करना है बटा चलो यहाँ पर मालो कोई कंट्री नाम क्या बटा सिंगापूर बटा लक्षदी प्याबे बटा सर सिंगापूर से कोई इंडे में इंपोर करना है सिंगापूर से कोई गूड्स इंडे में इंपोर करना है बटा कैसे इंपोर करोगे बटा यह तो शिप से दोको पहली बात हो यह शिप होता है बहुत छोटा बटा जब बड़ी बड़ी गूट्स बड़ी बड़ी मशिन आती तो बड़े जहाची होते उसको बलते वैसल क्या बलता सर वैसल अब सर मैने मैने अजम्शन लिया है कि अपने पहली बार पढ़र बेटा पन हमको कुछ भी नहाता कस्टम बेटा ठीके नहीं आता सर अपने गो right from the scratch हर एक चीज समझ नही बच्च्चू ठीके ध्यान से बच्च्चू सर इध धयान इध धयान आरामसे मस्टों के पढणना मजा आया आगा सर you'll really enjoy it सर मालू good बटा and जर प्मेंटन दर concentration, मज़े लेंगे, हम सब मिलके मज़े लेंगे, अकले-अकले मज़े लेंगे, बेटा, clear? किसके topic है, ठीके, जाने दर, जाने दर, सर, out of India से goods आ रहा है, कैसे आएगा, बेटा, import may be by vessel, it may be by aircraft, और अगर nearby country है, तो बहाए, road भी आ सकता है, by railway भी आता है, बेटा, by railway भी import export होता है, या करो बेटा, मुन्नी मुन्नी यादा ही बेटा, clear? वो कौन सी वाली train में ही थी बेटा, वो मालगाणी में ही यादा बेच आपको, passenger वाले vehicle, वो train में नहीं ही थी बेटा, transport, हाँ? अरे, clear? सर, इधा द्यान, इसी लिए, सर, इधा द्यान, इसी लिए, सर, एक मिनिट, सर, आप प्लीज सर द्यान देना, मैं क्या करहा हूं, topic है पर मज़े लेंगे, द्यान दरवना चे, मस्त होगे, मस्त होगे है, पर द्यान इधा पूरा, सरकार, तो import में भी by road, इध में भी by vessel, इध में भी by railway also बटा, इध में भी by air also बचो, हाँ है न भाई, चलिए, अब Singapore से आ रहा है, तो हम अच्छा, प्रोचेशर सब के लिए सेम है, ठीके, सर, चलो, हम मान लेते हैं, vessel से आ रहा है, goods, चलिए, Singapore से goods निकला है, ऐसे, vessel निकल वो gateway window पे vessel घूम रहा है, जिससे goods see आ जाए हो, आ जो, आ जो, ऐसा, तो सबसे पहला, सबसे पहला, step, सबसे पहला, step, sir, appointment of, ports, airports, land सा था, तो land customization, etc, ठीके, यह था section number 7 of the customs act, clear, सबसे पहले, क्या, पॉर्ट अपन्ट होंगे, बिटा, तो CBS ने क्या किया है, sir, government ने क्या किया है, port अपन्ट के, बिटा, अरे, क्या अपन्ट के, बिटा, पॉर्ट, जहां से import and export will take place, बिटा, आप देखें न, मुमई, बिटा, marine drives, कि वापे vessel आ सकते हैं कोई goods, समझाएं मेरी बात, yes, तो इसके लिए designated, port होते हैं बिटा, है ना बिटा, ध्यान दे बिटा, वो vessel ने आया था बिटा पर, और उसमें goods ने आया थे बिटा है ना, yes, sir, जो आया तो उसको मियाद नहीं करने होते बिटा, sir, कसाब आया था ना, बिटा, यार, maybe उससे साथ है बिटा, और आपकी किस्म देखो बिटा, उससे आप पड़ रहे हो बिटा, sir, सुनना बात की ध्यान से, बिटा, ताका आप terrorists ना बने, very good बिटा, meet, एक पड़ पापा की नमबर देना बने को, sir, सुनना, मान लो, अरे इधर द्यान दू... सर इधर द्यान, मालो.. सबसे पहले गोवर्मेंट के क्या बटा.. Port Point के बटा.. यह Port है, मालो.. यह Port.. यह Port.. यह Port.. Clear? Government Point Port appointment के बटा.. ठीके? अब सर Port Appoint होगे बटा.. Airport.. सर.. बाई लेंड अगर आता तो लेंड कस्टम इस्ट्रेश्शन अपोंड होते है ठीके बाई एटा थो एरपोंड होते है जासे कस्टम क्लेरेंस होगा ठीके अब क्या होगा भी पोड़िक सुनना बच्चो से इंस्टेप एक सेक्षिन भाना रखा पूरा जापे परसं इंचार्ज व थी कंवेंस को बलाए क जो पोट हमने अपोइंट कि अंडर सक्ष्ट नमर 7 उनी पोट पे आप आ सकते हो कोई और आप लेंडिंग नहीं कर सकते हो except in case of emergency बेटा अब सोची कोई emergency है वो बले नहीं मैं तो पोट पी जाओंगा बकी जाय तो जाय कोई बात नहीं clear so in case of emergency emergency lending can be done anywhere in India पर immediately intimation will be given to the nearest police station या custom department and अगर emergency lending करी भी है तो he will not allow any of the passenger any of the person to disembark from the vicinity of the vessel or any of the goods to be unloaded from the vicinity of the vessel मतलब उससे बाहर उतरने की permission नहीं देगा unless it is necessary to safeguard their life पता बड़ा आग लगरी ओलर नहीं officer को आंदे फिउतरना अरे पागल क्लियर सर अराइवल एट फिक्स प्लेसे ओनली बेटा हायना कई और अवर आइव नहीं हो सकता चलिए सर सुनना एक मिन्ट अच्छा आप प्लीज से बाहर मन जाए बेटा बस मस्त होगे पढ़िये मज़े करेंगे मैं कि रहा हूँ गरेंटिया को मज़ा आएगा सर ठीक है साहिए पर सुनसें पड़ांगा मैं आपको बोटा ठीक है मस तोगे पढ़ना बाढ़ ओके अब सर क्या वह बता है भाई पर संच को बलो कि आपको फिक्स प्लेस फे आना है बढ हाँ अब क्या होगा अ आ गया बेटा फिर क्या होगा बेटा अनलोट करेगा जिसके से गूट से बेटा वो वेसल पर चड़ेंगे अपने गूट से उतारेंगे और जाएंगे घर पर है ना बेटा बात कर रहे हो सर चलो एक चीज़ बताओ मुझे आप मान लो सिंगापॉर्ट से जब निकला था वो वेसल उसके पास वन लेक युनिट थे बेटा यहाप वेसल पर बेटा उसने मान लो यहाँ पर जहाँ पोर्ट नहीं था वह उसने इल्लीकल यहाँ पर अनलोडिंग कर दिया स्मगलिंग कर लोगो कोकिन सवगर आप लेता हो ना वह नहीं होता है बेटा क्लियर स्मगलिंग मतलब एनी में बोल देता हूं बेटा एनी इंपर्ट अव गोड्स इन कॉंट्रावेशन अव दी प्रोविजन सव दी एक और रूल समेट देर रेंडर बेटा क्लियर आपने कोई भी रूल या प्रोविजन का कॉंटर वेशन किया मतलब क्या होगी बेटा अब साब इदर अब 70,000 units अगर उसने अनलूट कर दिया और मुंबई पोर्ट पे जब वो आता है तब बोलता है क्या मेरे पास तो 30,000 नहीं थे, यह रहे 30,000 मिटा तो कुछ तो कंट्रूलिंग होती होगी यार क्लियर कि सिंगापूर से वनलेक निकला था ये मुम्मई वालों को पता तो होना चीए वना रास्ते में कहा कहा इल्लीगल अनूट करेंगा अपनों पता कैसे बढ़ेगा बच्छो यार इसलिए सिस्टेम बना रखा है वो बुलाए क्या कि जब वो वैसल आएगा उससे पहले वो एक रिपोर्ट फाल करेगा जिसको बोलते है क्या इंपोर्ट जन्रल मैनिफेस्ट क्या बलते ज़र इंपोर्ट जन्रल मैनिफेस्ट मैनिफेस्ट हो नहीं रहे इलेक्शन की बात नहीं करें बटा इंपोर्ट जन्रल मैनिफेस्ट ठीक है अच्छा कौन फाल करेगा बटा ये कौन लेके आएगा पेटा पर्सन इंचार्ज अधी कन्वेंस पेटा केप्टेन पेटा है ना भाई येस तो सर थर्ट प्रिंट क्योंगे पेटा в इंपोर्ट जन्रल मैनिफेस्ट पर यही अगर वाईकल के थ्रूहात रहता है ग selbst इंपेटा अधी य अगर वाईकल के तले इंपोर्ट और आता है ब्लीफ नोध इन्फ मेनिफेस्ट तक्लिफा कि उसको इसको एंज्वें आले की इंपोर्ट मनिपूर्ट तो वारता था ठीक है अच्छा IJM is required to be submitted before arrival of the vessel या aircraft online file करना पड़ता पड़ता पर वाहिकल में थी facility नहीं होती इसलिए after arrival of the vehicle within 12 hours percent charge of the convince को import report submit करना पड़ता पड़ता अच्छा IJM में या IR में क्या लिखा होगा मुझे बता इट contains the complete detail regarding all the goods which are present on the vessel या aircraft of the vehicle whether those goods are going to be unloaded at that port or some other port it's a concern नहीं यह लिखावा सारा होगा उस पर कि मेरे पास वन लेक उनिट आया बेटा हाई ना भाई अच्छा सुनूं अब यार वो तो लिख देगा 30,000 लाए भीर इसलिए जब यहां से निकलता है तब उसी रिपोर्ट को बोलते हैं क्या EGM Export General Manifest वहां का EGM हमारा तो वहां से जब निकला हो तब उसने EGM FIAL किया हो वहां के Custom Officer ने Verify किया हो ओके किया हो फिर निकला होगा बेटा वो Clear अब वहां से One Lake Unit लेकि निकला मुंबई में आकि उसने EGM FIAL किया या वाइकल की तो आई-ई-आर फाइल किया और वाइकल होता तो export report पुलते बटा उसको ठीके सर उसने फाइल किया यहाँ पे आके IG में आई-ई-आर फाइल किया answer अब क्या होगा बेटा उसने फाइल किया और बोला किया मेरे पास 1-link उनिटे साब वो हे कि नहीं है उसने के illegally smuggling कर गया अनलोड तो नहीं कर दिया गई बेटा चेक तो करेगा नहीं है तो verification भाई verification by proper officer of custom बेटा हाँ है ना भाई PM मतलब proper officer बेच्चा हाँ है ना भाई चलिए सर अब उसने verify किया everything found okay अब क्या होगा यस तो है अब जिसकी जिस goods थी वो आएगा और सर वो ले आएगा बेटा है ना सर क्या होगा बेटा अरे सर अरे unloading होगा ना बेटा उसने verify किया if everything found okay तो वो order pass करेगा officer order pass करेगा yes now these goods can be unloaded in इंडिया उस order को बोलते entry invert order क्या बोलते सर उसको entry invert order को न देगा बेटा बाई प्रप्र प्रफिसर बैच्चो हाँ है ना भाई clear अब सर मानलो entry order मिल गया अब क्या होगा बेटा लेकर जाओ बेटा है ना तो जिस इंपोर्ट ने गूर्स इंपोर्ट करीगी बेटा वह आपे बुट्सबड़ एक विला इस तो अलोल उता बेटा अनलोड होगा बाटा क्या होगा बेटा अनलोडिंग अनलोडिंग वोनेगा वैद प्रफिसर होगा बेटा आने दो पिटा जब तक कस्च्चं गेरेंस नहीं होता क्स्चं अगरा पे नहीं होता तब तक Goods will be held by the officer only And officer will Held the custody of the goods Unless a valid order has been passed for clearance Clear? So, officers in goods Custodians Custodians Clear? So, after unloading Goods are handed over to the Custodian who will held the custody Of the goods unless a valid order for clearance Has been given to them Okay? Now what are the goods? Now what are the goods? Custodian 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 Now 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 Importer Or agent Now C.H.A. Or importer Now वह आके क्या बोले दूते बीटर अबढ़ा है करल एक वाला वुट्स है इन्य ए वाला फूट्स पर काम कुरोंिये देती दिनुंगा का ईसा सर अ तो और तो करेंगे ना गूट्स उसका है कि नहीं बिटा पता पड़ा मंगा यह किसी ओर ने ले गया को और बिटा इसलिए इंपोर्टर क्या करें पटा एक डोकुमेंट फ़ाल करेंगा धश्टम कलराऀ要 उस्टोंट को बोलते की आप बिल ओफ एंट्री कि अभट है इसको किस आप अगूट को क्लिर करी एंवे हो अर। उल्म क्यूल करेंगे इसलें ऑसलीक क्या फाल करेंगे सर उसके अंदर वो सर मैं लिखता है पर बटा वो complete information लिखे लाएगा कि goods का identity क्या है, goods का hs and code किया है, goods का value क्या है, rate of tax कितना है, custom लगता है तो कितना लगता है पर बटा, सर वो self assessment करके लेके आएगा, क्या लिखे आएगा सर plus मैं evidence लगा कि in goods का मालिक मही हो बेटा clear, sir filing of bill of entry for home consumption along with maximum possible documents to as a 10 value and identity of imported goods so that custom officer verify कर पाएगा, आपने chemical मंगाया, कौन सा chemical मंगाया, उसको क्या पता, वो कोई test करेंगा, बेटा clear, कहाया तो बेटा, इसी लिए sir आप वो chemical कौन सा है, उसका hsn code लिखोगे, उसका, अगर मालो examination करा है, पर chemical testing करेंगा, आपने यह सब address करोगे, so that वो custom officer verify कर पाए, कि जो goods आपने मंगाया, वो यही है, बेटा clear, प्लस पे hsn code यह, उसका value इतना है, उसका rate of tax इतना है, इंगोस की कुपी लगाओ कि बिचाव साथ में, क्या अपने इतने में goods import किया बेटा, हाँ है न भाई, clear, इतना अब अपने self assessment करके bill of entry file कर दी बेटा, अब क्या होगा, क्या ले जाएगा बेटा, पहले customer क्या करेंगा, पहले assessment अगर उसको लगता है, everything is okay, तो उसी bill of entry को okay करके, वो return कर देगा, और उसको बोल देगा, कि bill of entry assessment हो गया, पर उसको लगता है, मामला, गड़बड है, then he has the power to reassess the goods after giving opportunity, being heard, clear, sir, अब को लिमना के assessment हो गया, बेटा, अब क्या होगा, अरे duty तो pay करो, पहले pay करो, फिर clear करो बेटा, यह पर customer कोई monthly payment नहीं होता, बच्छा, clear, पहले pay करो, फिर ले जाओ, pay first, clear later, समझे, तो आप क्या होगा, बेटा, होशारी, payment of customer duty, plus interest plus penalty, अगर है तो बेटा, ठीके, नहीं तो किल duty पे करो, ले जाओ, बेटा, ठीके, हाजी, duty पे होगा, आप क्या होगा, बेटा, goods का पड़े बेटा भी, हाँ, एओ, शारी, goods का है बेटा भी, car student के पास, और assessment करने वाले officer अलग होते बेटा, clear, तो जैसे ही उसमें assessment किया, आपने duty pay किया, तो वो order pass करेगा, क्या करेगा, बेटा, वो order pass करेगा, उस order का नाम होगा क्या, यह custom clearance का order है, क्या है बड़ा यह, custom clearance का order है, out of, customs charge order, कौन देगा बड़ा यह, proper officer देगा, कौन सा officer, जिसने assessment किया है, clear, यह order लेकि कहा जाएंगे बड़ा, custodian के पास, फिर custodian check करेंगे, कि इनके लिए custom clearance का order मिला कि नहीं मिला, जिन goods लिए custom clearance का order मिलेगा, तब हो क्या करेगा, बड़ा, removal करेगा, allow करेगा, removal of imported goods for home consumption, हाए ना, बड़ा, clear, फिर क्या होगा, फिर goods, ले जाओगे बड़ा, फिर, चले जाओगे, फिर, फिर, फिर तुम्हारी मर्जी वोकर हमेरे करना बड़ा, हाए ना भाई, आवाज ने अरे होई, इस एक सथ भरत मता के, जै, अब सुनना बात को जान से, यहां तक समझ में, आया की नहीं है सर, यहर मान लो, एक द चुपावा नहीं बेटा, दिल में है बेटा, नहीं तुमको कहना पड़ेगा बेटा, क्योंकि सर, जो मैं बताऊंगो आपको किसी को कहना पड़ेगा, क्योंकि तभी आप consultant रन पाएंगे बेटा, वना client आएकर बोलो कि नहीं में, तो आपको नहीं बताता बेटा, clear, तो कहान लो, इदा नज़र, केविल भाई, in case, क्यों नज़र, अगर goods custom port पे आ गया, कहां आ गया, पर सर, किसी कारण से मेरे को goods का अभी custom clearance नहीं कराना मेटा, सर, तो क्या करूँगा बेटा मैं, कुछ नहीं करूँगा सर मैं, वही रहेगी goods बेटा, वो customer अपनी तो सर बेटा, employees बेटा, रखेंगे ध्यान अपने goods का ना मेटा, सर, ध्यान देना, अगर किसी कारण से आपने custom clearance नहीं करा वे दिन 30 days, तो heavy demorous charge becomes payable बेटा, heavy demorous charge becomes payable on the importer बेटा, demorous मतलब, extra charges, आपकी goods का अपने extra ध्यान रहेगा, आपने लेट क्या, आपने extra charge लिया, जो heavy charge होते बेटा, clear, पर मान लो, हमको goods अभी temporary, नहीं चीए, दो-चार मेहने बाद चीए है बेटा, तो क्या करेंगे मेटा, तो वहाँ पे custom bonded warehouse का एक option दे रहे रखाया बेटा, किसका option है बेटा, custom bonded warehouse का, अचा, आयूश भाई, आपके पीछे जो है, हाँ, क्या नाम सर? बाहुल, बाहुल, ओके, तो सर, सुनना सुनना, तो सर, ऐसे case में, किसका option है बेटा? अरे, एक मिन्ना यार, दो मिन्ट रुको, हाँ, बाहुल, सर, तो कब इस्टोर कर रहेंगे उसके अंदर? येस सर, तो ऐसे case में बोल दिया है क्या, कि अगर आपको किसी कारण से, क्या वहाँ सर? आपको गूर्स अभी नहीं चाहिए, बेटा, तो ऐसे case में, you have the option of customs bonded warehouse, बेटा, प्लीज देन देने, पेले मैंने जानबुर्ष के अब तक, आपने बीच में वहाँ सर नाम बोला भी था, पर मैंने नहीं बोला, क्यों? क्योंकि आपको clear distinction पता होना चाहिए, custodians में और warehouse हों, बेटा, custodians अलग officer बेटा, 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 अलग लोगे बेटा, clear? अब मान लोग किसी कारण से, आपको goods अभी नहीं चाहिए, आपको कारण होना है, बेटा, goods को, warehouse, तो उसका system भी देख लें, बेटा, ओके, देख आपने import of goods किया, और क्या करना है, बेटा, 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 सबसे पहली बात, पॉइंट नमबर 127, सेम बेटा, क्यों? देखो, 127 में क्या था पेटा, पहले, custom port अपन होंगे, arrival at fixed places होगा, IGM file होगा, verify होगा, अनलोडिंग आउडर होगा, entry in order पेटा, फिर अनलोडिंग होगी और goods का जाएंगे पेटा, custodian के पास, आपका रोल तो अब पॉइंट नमबर 8 से शुरू होगा ना यार, goods का आगया पेटा, अरे goods कहां आगया, अब, अब importer आएगा, अच्छा आएगा मतलब online file करेगा, इंपोर्टर या उसका agent आएगा, क्या करेगा पेटा, officer को बलेगा, मेरी goods को वेराउस में रखाजा, इसा, तो हेविल फाइल, दिल थाम के देखना, अगले 10 मिट अगरा आपने ध्यान दिया, मेक एराउंट जीवन में customer का भी दिखतने आएगी, मेरी guarantee से आपसे, clear, ध्यान रखना सर, sir, अब importer या उसका agent आएगा, वो क्या करेगा पेटा, filing of, bill of entry for warehousing, अरे क्या फाइल करेगा पेटा, वो, bill of entry for warehousing फाइल करेगा, कौन फाइल करेगा पेटा, importer या उसका agent पेटा, CHA या importer खुद पेटा, हाँ ना भाई, clear, अच्छा सुन पेटा, अब क्या होगा पेटा, उसने bill of entry फाइल कर दिया, for warehousing, अब क्या होगा, सोचो, सोचो, मैं से बात करूँ पेटा, sir, warehouse में लेगे देंगे पेटा, फिर, ठीक है, yes, correct, और फिर क्या होगा, warehouse में लेगे पेटा, warehouse में रख दिया, अब, फिर, बाद में जब चैएगे गुर्ट आपको आओगे पेटा, जितने प्रेटलेशल, वो छोड़ भी, clear, बाद में जब चैएगे तब आओगे पेटा, अब आज यहारी होए, clear, फिर जब गुर्ट को रिमूव करने जाओगे, उस टैम पेगर आपने कस्टम पे नहीं किया तो बिटा, चलो एक चीज़ूर, एक चीज़ूर, एक चीज़ूर, नो, नो, एक मिट, मैं नहीं सुरूँगा आपकी बाद, फिले मेरी इस बाद सुने पड़ी है आपको, माल लो, अपने यार, बिलो फिले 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 अपने घर वाले वेरोस नहीं ही जी ए कलियर अब क्या होगा सर सर आप मुझे बताओ क्या अभी कस्टम पे करना है या जब कस्टम वेरोस से निकालोगे तब कस्टम पे करनी है अच्छा एक मिनीट एक मिनीट इतने एकृट चलते बड़ा कुछ लोग सर मानलो सर मेरा क्वेशन क्या है कि कस्टम अभी प्रेकर ना है यह रिमूव करोगे तब आपको प्रेकरना है बेटा अच्छा एक मिट वोलो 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 जल्दी बोलो टू एक वलाइस मैंने पूरा बूला है बेटा व्टो एकुलाइस ना मर्कुर्ट्स वैटी आ मेस्ट्क्रा उम्पेटें में टू मेंव जाएगा मकेंगा जएगाẩं अब जाएगा या उसकान जाएगा अभी जब तक गूर वेर्हों में मतलब क्या किस्टम क्ट्रोल में बिट अब लाइज किस दिनीada क्टपेंगा करेका डॉमेस्ट मर्केंड टॉमेस्टिंक से कॉपका द्लूर्मेस्टिंक में जया है डॉमीस्टिंक म्रकेंं कप जए हने का अ немं जया तो उस्टेम न पहुंद आए। करेंगे अभी आट बेगा भी टो यह सुधिन और माहन व शूंग करों क्या करेंगे वेहराव्मेंट निए आपसे लिखाएंगे अंट है कि सर में अपरिइक देता हूं कि जब गोडों करूंगा साथ कॉंप्लाइन्स अव दी प्रोविश्म करूंगा में कॉस्टेम हो मुण जिए वित इंटर्स पर इंटर्स इन पेनल्टी अगर है थो वेता है भाई क्लियर कितने मुण कास्टंग कितने मुद्ध राइस ड अमौन यह एक मिट बोंड कितने काहए पटा थर्यास्ट गेर यहां ना एक मिनुत्र हई दो श्लीनों मतलब कस्टनोटी निकालना पड़ेगा पड़ेगा मतलब कस्टनोटी निकालना पड़ेगा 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 इसलिए Bill of Entry for Home Condemption ता या ये Bill of Entry for Warehousing है Sir, दोनों में Self-Assessment करके लेक्याना पड़ेगा with maximum possible documents to adjust in the value of the goods and identity of the goods बेटा या दे या लिखा में यह रहा? along with the maximum possible documents to adjust in the value of the goods and identity of the goods आपको Bill of Entry फाल करना पड़ा है, same point यापे भी बेटा clear? अच्छा, क्यों फाल करना पड़ा? क्योंकि assessment करना assessment क्यों क्यों करना पड़ा? क्योंकि bonds बहुंकि custom pay नहीं करना पड़ेगा अपको, सैंद आपको, फैर क्लियर। तो, सर अपक्या होगा पटा, आपने पासेस्ट कोोगा असेस्मेंट क्यों होगा पटा आसेस्मेंट क्यों होगाए custom का amount निकालने के लिए पर custom amount क्यों निकल रहा है बटा bond का amount निकालने के लिए क्या custom pay करना है कि आपको नहीं, चलिए duty का amount निकल गया, अब क्या होगा बटा bond sign होगा बटा warehousing bond, अच्छा system समझ मारा बटा, कि किस्टे पैस्टे, clear अब आपने warehousing bond sign कर दिया thrice the amount of duty का, भाई चलिए no no no, you need not pay the amount of tax, अगर अगर आपको pay करना होता, तो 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 अच्टम clearance करा लते, बटा bond है कि अबल, clear, कि अगर कल को कुछ हुआ तो मैं इतने amount लिए responsible हूँ okay, हाँ government चाहे तो आपसे security और shooting ले सकता है, bank guarantee ले सकता है, बच्चा, वोई कलक बात है, ठीके, you need not pay the amount, pay करना होता हूँ, custom clearance करा लते, ठीके, okay, you need not pay the amount, ठीके, okay, you need not pay the amount, हाई ना भाई, sir, अफसे थे, state, थे, yeah, बाहुल, क्या ना मत आपने तुस हमझ जाना बिटा, इशारे से थे कैम अबले बोला थे, ठीके न प्लीस, sir, ठीके sir, सुनना पाई, S tom iana, a.permazzle, mmAllu you आफार-機kall, आपने wear housing fan कर दिया, क्या कर दिया पट a pain, जीए apply बोट का ए गूड के पास बेटा अस्रस्ट करने वाला ओफिसर अला के बिटा आपने वहां बॉल्ट साइन कर दिया अपने अलग लोगे यार बिटा डिपार्टमेंट यह लगे बिटा सर अब क्या करोगी वेटा कि अ आपको एक order चाहिएगा क्या चाहिए आपको order order for removal from custodian हाई ना भाई येस तो जैसे वेरहाऊसिंग मोंड साइन करोगे आपको permission मिलेगी क्या मिलेगी बिटा permission बोल दो या order बोल दो एक ही बात है बिटा permission या order for warehousing clear ये order लेके कहा जाएंगे बिटा custodian के पास goods का है बिटा भी custodian के पास फिर आपके document देखेंगी कि ये वाले goods आपके है इसके लिए आपको permission ले जाओ साब फिर removal for warehousing हाई ना भाई अब removal for warehousing गुआ गुद्स रिमूव होगे for warehouse के लिए बिटा अब क्या होगा बिटा अब भी remove होगे बिटा goods अब warehouse में जाएगा बिटा warehouse के भी licensee होते बिटा इसके clear सर प्रोपर अपोंडेट लाइसेंसी होते हैं अब क्या करेंगे आप जब वहां गुद्स लेंगे आपकी एक आयक्कमलेजमन देगे क्योद्फ है ऐसाब एक कॉपी वह देगा आपको एक कोपी देखा उस warehouse के जोरिस्टेशनल कस्टम ऑफिसर को एक कोपी देगा किसको उस custom officer को जिसने आपको लाउ क्या वने वे हो होगा PCC 777 shots ना पक्या होगा गुद्स पोर्टाthese अबichenestra वही प्र blond दरी बिचाएंके और से जाएंगे ना म मेट अनलता जीहाँ भीट कि अपकर आप हुआ बैटा क्लियर शर आप सारे चुहों को खाजो कि तो इसलिए आपका वेरासिंग नहीं है इसलिए आपका वेराउसिंग नहीं है प्याए न भाई अब क्या हो गजा आगे अरे आप जाओंगे न इसल्ग गूड्स वेरांस बने कि आप बारी बेटे हो बेटा मैं को आपकी इच्छाओ बढली अब मेरा पुएंट आपसी है कि गोर से में एक पर आप चलेगे जिदा एक पॉटिवर्ब डैटो टाइम प्रेटली वेराउस हैं अला होतार टा उतना टाइम पिर आक्षण हो आप अपके अब क्या बटा कुछ टाइम बाद इन गोर्णा करना रिमोल फ्रॉम वहराउस फोर आवाज नहां रिए फोर हैं इस एक्षिन था नहीं बस इसे क्लिए मैंने एक एक पुई लिख रहा हूं बटा आपने वना गर्पी लिखे लिए था साले पुई में पहिसा अपने गोट्ष ओ वहरॉस में रखुआया दिल थाम किस नमजा आएगा बैटा आपने गोट्ष को में रखुआया पकस्टेंक वहर्उस में रखुआए बैटा हूं करो रहे हैं क Corinth किग आ कि अल्ए को करूंद किया है क्या अritign कि नहीं कि य इंफ Okay सरकार आपने गूट्स इंपोर्ट किया सर उसको वेराउस में रखवाया कोई कस्टम पे नहीं किया अब आपने उन्हें गूट्स को वेराउस ही क्या कर दिया एक्सपूर्ट इदर नजर वापस कर साथ क्यू वा तुछ एकुलाइज दर इंपर गूट्स बढमेस्टी गूट्स कॉट्स चाइए आप मुझे बताओ आपने गूट्स वेराउस में रखवाया और वही से क्या कर दिया बटा क्या गूट्स डॉमेस्टिक मार्केट से कॉंपेट कर रहा है क्या गूट्स डॉमेस्टिक मार्केट में जा रहा है क्या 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 क्स्टम लगना चाहिए क्या no customer will be charged and goods will be allowed for export भारत मता की जै आया मज़ा बिटा this is one of the major reason why the people store the goods in the custom मों नेड़ वेरावस clear sir कोई custom पेकर निज़र रहत नहीं है no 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 आपने goods वेरावस पर रखवाया बिटा वेरावस पर रखवाया फिर आपका export गार रखया आपने उसके लिए एक्सपोर्ट कर दिया एक्सपोर्ट कर दिया एक्सपोर्ट कर दिया गुड्स को डॉमेस्टिक मार्केट ने कहीं नहीं आया बेटा clear एक तरह से चाइना से करीदा और जापान बेश दिया बेटा without bringing the goods in domestic market बच्छा clear there is no point of custom at all बेटा बोलो यह सार सर आप मुझे बताओ आपने गुड्स को वही से एक्सपोर्ट कर दिया क्या कि डॉमेस्टिक मार्केट से कॉम्पिट हुआ है क्या बेटा कस्टम चार्ज क्यों हुआ तो पता यहां आंसर आपने मुझे अपने आप दिया है बेटा यही अगर आपके माइन में होता क्या import पर कस्टम के लोगा त्यू demotivate the import बेटा तो यह पुझे में पढ़ाता आपको तो मैं आपको बताता कि यहा पर कस्टम नहीं लगता और आप उसको याद करते बेटा दिल की घहराई से answer अपना अपने आता बेटा क्लियर सर ऐसे केस में लोग यही पर कस्टम पर करते थे बेटा अगर नुको लगता क्या इंपर को demotivate करने के लिए कस्टम लगाया थे बेटा क्लियर उनको यह नहीं पता था कि कस्टम चार्ट की हुआ है इसलिए कि रहा हूँ फंडामेंटल भहुत इस्ट्रोंग है सर और यह अभी से नहीं सर लगबग 13-14 साल से पढ़ा रहा हूं बटा मैं कि सर अगर आपके concept clear रहे तो कभी exam में गुमाफ रहा के नया question पूचाना अपने आप आपको सर आये नाओ अब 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 रिमोल अव गुट्स फोर वोलो ना ना अनादर वेरहाओ बटा मतलब Mumbai custom-moded airhouse निकल के आप चैन्ने कस्टमड बढ़ास मेल यारव बेचा अनादर वेरहास मेलब घरवला वेरहास नीं बटा अगें क्या क्यों? क्यों नहीं? क्योंकि आपको बता है क्यों हुआ बेटा? क्लियर? आईए बच्चो. अब रिमुड फ्रॉम वेरहोस फोर अब तो बोलो होम कंजम्शन. अब आपको गूर्ट रिमूड करना है पूरा ध्यान इधर मतलब 100% ना कुछ लिखना है ना कुछ ध्यान इधर ध्यान मेरी तरह बेटा आपको मेरे से बात कर नहीं अमन भाई बेटा सर मान लो सुरना बचो देंसे मजा आएगा आपको साथ अचा दो अप्रोच हो सकती बेटा एक तो जो मेरे को आता है मैं आपको बता दू बेटा एक मैं आपको ऐसी डारेक्शन में सर लेके जाओं जहां पर आप खुद सोच और खुद आंसते थे बेटा तो आप मुझे बत मेरे को दस मीडिया एक्ट्रा लग जाएंगे पर आपको कभी भी रिविश्म टाइम एक्ट्रा ने लगीगा सर क्लियर द्यान देना बच्छों आप मान लो बहुत अच्छा है पेटा यहर मैंने कोई इंपोर्ट किया था उसको कस्टम मोर्नेट वेरोस में रखवाया था गुड्स अभी का है पेटा अब उस गुड्स का में क्लियर करा रहा हूं फोर होम कंजंप्शन पहला क्वेश्टम में आप से यह है कि कस्टम अब लगेगा कि नहीं लगेगा पेटा बिल्कुल लगेगा सब जल्दी इमत करना सब ठीक है दो बाते हैं बड़ी सुन्दर है मालो जब आपने ओरिजिनली बिलो फेंट्री फाल करें थी है वाली बेटा कौन सी देखिए आपने थोड़ा स्पेस दिया था बड़ा क्यों क्योंकि इस बिलो फेंट्री को बोलते है क्या इंटू बान्ट बिलो फेंट्री फोर वहराँसिंग जब आपने ओरिजिनली गूट्स को इंपोर्ट किया था हुँँ तो कर लो कम से कम जब आपने ओरिजनल बिल ओफ एंट्री फेहराउसिंग फाल करी थी तब मानलो उन गूट्स पर रेट ऑफ टेक्स था कितना 10% बेटा जल्दी मत करना सर मेरे को आंसर नहीं च्याप से बेटा जल्दी मत करना बचो बस जब इंदी फाल करें दी तब टेन परसेंट और जब आप रिमूव करने होगे फॉर होम कंजमशन तो सबसे पहली बात आपको क्या करना पड़ेका नहीं पहले आपको डॉक्मेंट फाल करने पड़ेगे बिटा आपको डिपार्टमन को बूलन तो पड़ेगे ना में वेको क्स करना पड़ेगा बैटा clear यह file करो गया बच्छो हाँ ना भाई आपने इंटेंट दिखाए कि मैं वो गोट्स हो clear करना फूर होम करना बच्छो ठीक है अब मानलो जिस दिन आपने यह बिलो फेंट्री फ्रकरी उस दिन सपोज उस गुड्स पर रेट उटेक्स हो गया कितना बटा 5 परसें यह 15 परसें पहले कितना था टेन मानलो रेट उटेक्स हो गया यह जदा हो गया यह कम हो गया एक एक एक्सांपल लूँ में दोनों से पहले चलो 15 परसें हो गया गवर्मेंट ने रेट उटेक्स 10 परसें से बढ़ा कि कितनी किरती पिटा 15 पेला क्वेश्टन दो पर आप से यह कि गवर्मेंट ने अख्रेट क्यों बढ़ाया होगा सर तो पहले भी तो एक्वालाइस मतलब गवर्मेंट ने पहले रेट था 10 परसें अब कितना होगे पिटा 15 क्यों किया होगा सार हो सकता है डोमेश्टिक मार्केट में महेंगा ही बढ़ गई पेले गुट्स थाउजिंग मार्केट में इंपूर्मेंट टू एट हंड़ा हमने 200 कस्टम नगा था पिटा वही आप मुझे बताओ सबके आवाज नहीं देखो यार बस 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 मेरे इतना ही पूचा बटा एक बार में तो टू एक्वालाइज क्लियर सर कस्टम चार्ज की हुआ बटा टू एक्वालाइज अच्छा किस दिन एक्वालाइज बच्छा जिस दिन डॉमेश्टिक मार्केट से कॉम्पेट करेगा डॉमेश्टिक मार्केट से कॉम्पेट करेगा जब डॉमेश्टिक मार्केट में आएगा डॉमेश्टिक मार्केट कब जाएगा उस दिन जारा था क्या आज जारा है आज जारा तो आज एक्वालाइज करूंगा उस दिन इक्वालाइस करना था आज अगर कम हो गया तो 5 लगांगो क्योंकि आज होसता कोष्ट कम होगी बच्छा क्लियर तो सर ऐसे केस में यहां पर एक्वालाइस करना है तो 5 एसा विच्वर्स हायर नहीं बच्छो या कस्टम चार्ज क्यों अट्टू एक्वालाइस बच्छा क्लियर इसलिए क्या होला सर इसलिए जब आप एक्स पूंट बिलोफ इंट्री फॉर होम कंजमिशन करोगे त और जो नहीं रट ऑफ टेक्स है कितनी 5 या 15 उस्ते टैक्स लगेगा बच्छो हाय ना वीटा एक लियर पक्का अच्छा एक बात और बिटा मानलो सुनना बात के से सुनों के बटा सुनना बात की द्यान से द्यान से लास्ट बात है फिर खतम टॉपिक बिटा यह मालो मैंने गूट्स इंपोर्ट किया ता 1 CR में बेटा इंपोर्ट करने के बाद इसको छोड़ो एक मिन लिए नॉर्मल कोर्स में बात करा हूं मैंने गूट्स इंपोर्ट के ता 1 CR में और मीत भाई आपको बेज दिया 2 CR वे बेटा गूट्स कस्टम कौन से ट्रंजेक्शन में लगेगा है बेटा इंपोर्ट वाले ट्रंजेक्शन पर कस्टम लगता ना यार तो सार मैंने इंपोर्ट ऑफ गूट्स के ता 1 CR में डोमेस्टिक मार्केर में लाया फिर मैंने गूट्स इसको बेशिए देर 2 CR हैं बैच्छा आप मुझे ब गुट्स करिपन लगता है और वालू दॉवा वालू जेशन वेरा ट्रंजेक्शन ओर यह इंपोर्ट के ट्रंजेक्शन पर किस्टन लगता है 4 Si को कहा दिया तोना मेरी अब यहां में फित करता हूं मानलो मैंने कोई मैनने इंपोर्ट किया था वन द्धूर में बेटा उन गुट्स को मैंने goods of warehouse में होता है तब क्या मैं इसको बैच सकता हूँ क्या बिल्कुल हाँ बैच सकता हूँ sir goods का ownership document इसके नाम पर transfer कर दूँगा बैटा मैं जरूर दोले goods physically इसके हाथ में दूँगा बैटा अरे आप कोई freight खरीत हो क्या फ्रेट हाथ में दो क्या बैटा आपने document होता है उसके ownership document उच्चो clear तो sir ऐसे case में मैंने आपके नाम पर ownership document transfer कर दिये आपको बिली शुगर दे 2CR का बैटा बोलो यह sir चलिए import मैंने किया था नजर इधर import मैंने किया था goods को warehouse में रखवाया था goods अभी warehouse में बैटा मैंने goods को बेच दिया किसको meet भाई को कितने में 2CR में goods का अभी अब goods का custom clearance कराना है for home consumption कोन आएगा mangal आएगा या meet आएगे meet भाई आएगे बैटा कि he is the owner of the goods अब यह custom clearance करेंगे तो custom यह पे करेंगे किस value पे custom लगेगा 1CR या 2CR 1CR इस तो 2CR में खरीदा ना यार देख custom लगता कौन से transaction पे है import का transaction की ते मुवा पेटा 1CR में तो sir यह देखो ध्यान से वो तो आपने import करेंगे custom इसले पे नहीं किया था क्योंकि goods को आपने वेहराउस में रख़ाया था revenue defer हुई थी गवर्मेंट की बेटा clear इसलिए sir जब goods निकलेगा वेहराउस से for home consumption तब reassessment होगा but only in respect to rate of duty not value हाई न भाई revolution नहीं होगा rate of duty अगर change होगी तो उसके according reassessment हो जाएगा नहीं rate से tax लएगा बरी नहीं rate of tax कम होएं ज़्यादा उसे फार्ग नहीं पड़ता clear reassessment होगा duty का मौन निकलेगा अब duty का मौन निकला तो क्या होगा बोलो आगे आपको आता है सब sir payment of customer duty with interest with penalty if any अच्छा सुनो जैसे आप लोग ने दो तिन मार बोला वेहराउस इंग चार्जिस बच्चा मैंने नहीं लिखा जान मुझके बच्चा क्यों क्योंकि 2016 में privatization हो गया इसमें मिटा मोदी सरकार ने custom bonnet warehouse क्या कर दी बटा privatize कर दी है मतलब यह है कि अब जो private warehouse operators होते है वो run करेंगे custom bonnet warehouse बटा और वो लोग वेहराउस इंग रेंट लेंगे बटा जिसने वेहराउस में गुट्स रक्वा है बटा अब वो वेहराउस रेंट ले या ना ले custom वालों को मतलब भी क्या बटा उसे नहीं custom वालों तो अपना custom clearance का order pass कर देंगे बढ़े उसने आपने वेहराउस रेंट लिया या नहीं लिया अच्छा अब goods तो आपके pass है ना बटा वेसे भी वो वेहराउस रेंट नहीं देंगे तो goods मतले ना बटा आप लो पर वो आपका look-out है custom वालों का look-out नहीं है 2016 से पहले या पर वेहराउस रेंट भी लिखा था जिसको काटा बटा cut किया बटा intentionally बटा clear? ठीक सर क्योंकि privatization हो गया बटा very good आईए सर अब आपने custom पे कर दिया with interest with penalty अगर्था तो वो पे कर दिया बटा अब क्या होगा बटा goods कहा है assessment वाले officer तो कोई हो रहे नहीं यार वेहराउस वाले हो क्या पता बढ़ेगा कि आपने custom पे किया गी नहीं है बटा इसलिए order pass होगा कौन सा order out of customs charge order हाँ ना भाई कौन पास करेगा proper officer पास करेगा फिर आप वेहराउस ओपटर के पास जाओगे उसको ओडर दिखाओगे फिर वो goods रिमूवल अलाओ करेगा बोलो या सर clear सर और अगर मानलो यह आप यह सारी goods थे बटा इसके लवा और कोई goods आपके नहीं थे तो जो bond आपने पड़ा याद है फाइल यादा पड़ा bond उसको भी cancel कर दे न पड़ा पर हाँ मानलो वेहराउस में रख़ाए थे बहुत सारे goods remove किया कुछ होई goods तो वेहराउस इंग बोन तो रहेगा पड़ापका clear वो कुट्स गुट्स निकल जाएंगे बड़ापके हाई न भाई मैने मानला सारे goods निकल के बड़ाउस तो cancellation of warehousing bond and removal of imported goods for home consumption from warehouse इसी के साथ भारत मता की system समझ में आया कि निया पूरा topic समझ में आया कि निया और इसी के साथ भारत मता की जहें एक लास्ट बात और पूचल के बड़ापसे यार आवाज नियारी होई नजर इदर नजर इदर मानलो नजर इदर मानलो डंग से आवाज नियारी मानलो एक मिन कर्सम चार्च की हुआ बड़ा इदर इदर में हूब भाई कस्कम चार्च क्यों अशर किस दिन इकोलई जिसल्व डोमेश्चर मार्केंस और मार्केंस कमपेट अब करेगा Cap करेगा जब क्प्रमेश्चर में जाएगा अब अ Film our बीलो तो एक हाले आपने च्लियर कर से कुट को ता यह आ है योश म बाट में इनके ऐसे का गैए पर रहुंग किया है यह हो गया हाँ न चाज क्यू आ माल लो गुट्स का वापस से एक्सपॉर्ट का ऑर गया और उनी गुट्स का अपने वापस से क्या कर दिया export कर दिया अब मुझे बताओ जो custom पे हुआ था वो पे होना चीए क्या बेटा उस custom का क्या मिल जन चीए refund, that refund is called duty drawback clear that refund is called duty drawback, जो duty पे क्या उसको drawback करके ला रहा है भारत मता की जह है, point कतम होता है अब, अच्छा आपने warehouse से ही export कर दिया होता, बेटा तो drawback के चक्रम फस्द ही नहीं भड़ता, बेटा आपको वही रखा, वही से export की है भारत मता की, जहे, आपका mind कितना mature हो गया, custom को लगके समझ मारा बेटा, आपको point clear, done, और लोग पता है, ये drawback को वगरा याद कर करके परशान होगे बेटा, और institute ने drawback को chapter से, आपके silver से हटा दिया बेटा जबकि drawback था ऐसा बेटा, clear, बठीक है सर, पर मैंने वो भी आपको ही हिंड दे दे कि होता क्या drawback बेटा आपको, clear, done, इसी के साथ, भारत मता की जहे, समझ मैं आया क्या, पक का done, सर, तो सर, इसी के साथ, ये custom का एक मैंने, आपको story समझाने कोशिश करी क्या की custom होता क्या है, सुनो break दे रहों मैं आपको, पर हाँ, custom का idea समझ मैं बेटा आपको पूरा, 100% बचो, clear, done, चलिए सरकार, मिलते हैं, एक छोटे से break है, बाद, अच्छे, एक मिन, एक मिन, कोई doubt है बेटा, हाँ, एक मिन, बोले, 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 जब मीत ने पेगे, हाँ, सर, अगर मीत ने custom clearance कराया, तो custom तो लगेगा कितने पे, 1 CR पे, इसने कितने में खरीदा, 2 CR में, इसको value पता, पढ़ जाएगा, बिल्कुल पता पढ़ेगा, साब, तो वो, मेरा और इसका commercial transaction decision है, सर, मैं लू या निलू, वो मेरी चुई से, बेटा, और हाँ, मंगल्स, marker के इतनी demand है, बेटा, 2 CR या 4 CR रोड़ करिदा ने कितने ते यारता, बेटा, ही है, और इसका मेरी costing एक लाग रुपी ही है, मुझा डंसर, दे दू, कोई बात नहीं, वो मेरा और इसका decision है, बेटा, पर custom one CR पर लगे है, बेटा, हाँ, कुछ, बात करूँगा, बात में, बेटा मैं, अरे clear, येस, इसका भी answer बात में दूँगा, ठीक है, सर, इनका point ये है, कि आपको जब China से import किया, आपने वेराउस में रखवाया, और जापान export करना ही था, तो आपने इंडिया में लाया ही क्यों बेटा, और वो तो मेरा business reason है, बेटा, आप diet China से purchase करें, जापान business 2 में के दिखते बेटा, पर हो सकता न, आपको कुछ stories करना पड़ता है, जब आपको जापान से order आएगा, तब हो सकता चाहिना कि बस goods नहीं हो बेटा, वो आपका business reason है ने बेटा येर, clear, yes sir, पक्का, चलिए सरकार, मिलते हैं, ब्रेक के बात, thank you so much, thank you.